Once upon a time in Mumbai ये मूवी मुझे बहुत सारे रीजन से पसंद है बट सबसे बड़ा रीज़न जो शायद होगा वो ये है कि इसमें जो डायलॉग्स है ना, जो संवाद है स्पेशली जो अजय देवगन के डायलॉग्स हैं, वो बहुत ही किलर हैं। उसमें से मेरा जो फेवरेट डायलॉग है आ, एक तो ये है कि दुआओं में याद रखना और एक ये है कि जब दोस्त बना के काम हो सकता है तो दुश्मन क्यों बनना है। और ये बिल्कुल सही बात है। बहुत बार ऐसा होता है कि सिचुएशन ऐसी बन जाती है कि आपके सामने दो लोग होते हैं, एक आपका दुश्मन होता है, एक दोस्त होता है, पर जो दुश्मन होता है वो भी अगर आप उससे दोस्ती कर लें तो आपको दुश्मनी की जरूरत ही नहीं है, आपका काम ऐसे ही आसान हो जाएगा। और ऐसा हिस्ट्री में बहुत बार हुआ है। और आज की वीडियो में हम एक ऐसी एक ऐसी कहानी के बारे में बात करेंगे जिसमें एक बहुत बड़ा एम्पायर, जो उस जमाने में दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर था, उन्होंने एक ऐसी गलती की जिसकी वजह से एक ऐसा ग्रुप जो बहुत पावरफुल उनका एलाई बन सकता था, उनका दोस्त बन सकता था, वो उनका दुश्मन बन गया। ये बात उस समय की है जब पूरी दुनिया में Roman Empire एक बहुत बड़ा एम्पायर था। कुछ पूरे हमारे इतिहास में, मानव इतिहास में कुछ ऐसे साम्राज्य हुए हैं जो बहुत बहुत बड़े थे। एक हो गया पर्शियन एम्पायर, ऑब्वियसली आपने इसके बारे में पता ही है, इतना पूरे अफ्रीका के ऊपर वाले साइड में, फिर यूरोप में, फिर एशिया की तरफ पूरा फैला हुआ था ये। उसके बाद आ गया आपका अलेक्जेंडर का ग्रीक एम्पायर बहुत बड़ा था, और फिर romans का Roman Empire. ये कुछ और भी एम्पायर्स थे, बट ये कुछ ऐसे हैं जो बहुत बहुत बड़े थे। इस वीडियो में हम Roman Empire के दोस्त स्लैश दुश्मन के बारे में बात करेंगे। कहानी शुरू होती है 375 एडी से। उस जमाने में Roman Empire एक बहुत बहुत बड़ा एक साम्राज्य था, बट इसकी जो आर्मी थी, इसके जो लीजन्स थे, ये उतने मजबूत नहीं रह गए थे जितने वो कुछ साल पहले तक थे। उनकी आर्मी कमजोर हो गई थी। जब भी कोई भी साम्राज्य जब बहुत बड़ा हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है कि उनके बहुत सारे उनके दुश्मन हो जाते हैं जिनको लगता है कि ये खराब है, ये खराब है। तो वैसे ही romans को एक पर्टिकुलर ग्रुप जो था ना, उनसे उनको बहुत नफरत थी, उनको ये बारबेरियंस कहते थे। ये ग्रुप था goths का, G O T H। Roman से मानते थे कि गॉथ लोगों का कोई कल्चर नहीं है, वो बहुत ही जाहिल टाइप के लोग होते हैं, इनको कपड़ा पहनने की तमीज़ नहीं है, बात करने का लहजा नहीं है, इनका कोई सभ्यता संस्कृति कुछ नहीं है, ऐसा मानते थे romans गॉथ के बारे में। और ये जो मान्यता है ना कि गॉथ लोग बहुत मतलब अनकल्चर्ड थे, रेबेलियस थे, ये ये जो सोच है ये इतनी स्ट्रांग हो गई है इवन आज के टाइम में भी। वेस्टर्न कल्चर में अगर किसी को ये दिखाना होता है कि वो आ, वो बहुत रेबेलियस हैं या फिर वो सरकार के खिलाफ या किसी अथॉरिटी के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, तो अपने आप को गॉथ कहते हैं। इतना स्ट्रांग हो गया। बट एक्चुअली गॉथ लोग अनकल्चर्ड नहीं थे, उनकी उनकी जो संस्कृति, उनकी कल्चर जो था अलग था रोमन से। बट इसका मतलब नहीं कि वो कल्चर नहीं थे, वो लोग पढ़े लिखे थे अपने कल्चर के हिसाब से, और उन लोग उन लोगों की कुछ अपनी सभ्यता थी और काफ़ी सक्सेसफुल थे वो लोग बिजनेस में। बट उनका ये था कि उनका जो पूरा कल्चर था ना वो मिलिट्री बेस था। मतलब वो आ, सारे जो उनके जो सीनियर बंदे रहेंगे, जो ऊपर ऊपर तक पहुंचेंगे, वो किसी ना किसी तरह से मिलिट्री में इन्वॉल्व थे। तो मिलिट्री डोमिनेटेड कल्चर था उन लोग का, और शायद इसी वजह से romans लोग को ये बात पसंद नहीं थी, क्योंकि उनका कल्चर मिलिट्री डोमिनेटेड नहीं था। romans को गॉथ लोगों से इसलिए भी दुश्मनी थी क्योंकि उन्होंने, गॉथ लोगों ने हेल्प की थी रोमन एम्परर के एक दुश्मन को, एम्परर को गद्दी से हटाने के लिए। उस समय एम्परर था जूलियस varens ऑगस्टस, और उसको गद्दी से हटाने के लिए एक दूसरा बंदा प्रोकोपियस जिसका नाम था, उसकी कुछ गॉथ ट्राइब्स ने मदद की थी, हम तुमको हराने में मदद करेंगे। बट ऐसा चक्का घूमा किस्मत का कि गॉथ लोग ही हार गए और प्रोकोपियस जो था उसको हरा दिया गया। varens ने जब ये गॉथ लोगों को हरा दिया तो उसने कहा कि चलो ठीक है, मैंने रोमन लोगों को, रोमन बाउंड्रीज को प्रोटेक्ट करके रखा है, अब मैं ईस्ट की तरफ ध्यान करता हूँ। ईस्ट की तरफ पर्शियंस थे, वो लोग वहां पे हाहाकार मचा रहे थे, तो उसने वहां अपना ध्यान ले गया। और ये एक्चुअली होता ही था पुराने जमाने में, जब आप इतना बड़ा एम्पायर चला रहे हैं तो इतनी जगहों से आपका बॉर्डर लग रहा है, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई तकलीफ होती ही थी, कभी भी स्मूथ एम्पायर चलना इंपॉसिबल था। बहरहाल जब varens का ध्यान चला गया पर्शियंस की तरफ, वो अपना ईस्ट में बिजी हो गया, तो यहाँ पे जो varens, जो goths थे उन लोगों को एक तीसरे बंदे ने, एक तीसरे ग्रुप ने इन लोगों पर हमला किया, और ये थे ट्रू बारबेरियंस, द हंस, मतलब पूरी तरह जाहिल गवार, इन लोगों को कुछ नहीं आता, इनको सिर्फ लड़ाई करना आता है, और वो लड़ाई भी ये लोग एकदम जेंटलमैन तरीके से नहीं करते हैं, कोई फॉर्मेशन नहीं है, कोई इनका टेक्निक नहीं है। तो हंस लोगों की एक्चुअली रेपुटेशन बहुत खतरनाक थी, लोगों से डरते थे क्योंकि ये लोग बारबेरियंस हैं। तो उन्होंने फिर गॉथ के ऊपर हमला करना शुरू किया, गॉथ लोगों को, और उनको धकेलते धकेलते गॉथ लोगों की टेरिटरी में आ गए, और गॉथ जितनी ट्राइब्स थी उनको धकेलते धकेलते वो कहां तक लेके आ गए, रोमन बाउंड्री तक। अब रोमन लोगों से तो हारे थे गॉथ लोग, और यहाँ पे हंस लोग आ रहे हैं, तो ये बीच में goths हैं, यहाँ Roman Empire है, वो बाउंड्री तक आ चुके हैं, और यहाँ से हंस आगे आ चुके हैं। तो अब गॉथ लोग आ गए परेशानी में कि अब क्या किया जाए, क्योंकि वो हंस से तो जीत नहीं पा रहे हैं और रोमन से वो लड़ाई करके रखा है उन लोगों ने। और ये कुछ ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ पांच दस हजार गॉथ थे, कुल मिला के दो लाख गॉथ लोगों को अपने घर छोड़ के आना पड़ा था, क्योंकि वो भागते भागते Roman Empire की बाउंड्री पे आ गए थे। तो ये लोग, ये जो दो लाख गॉथ थे, इनमें जो इनका लीडर था उसका नाम था Fritigern. उसने सोचा कि चलो ठीक है, हम रोमन लोगों से, रोमन किंग से, varens से हम लोग एक समझौता कर लेते हैं, अलायंस कर लेते हैं कि ठीक है भाई, हमको तुम Roman Empire में थोड़ी सी मिट्टी, मतलब थोड़ी सी जगह दो, ज़मीन दो हमको, वहाँ पे हम अपनी खेती करके अपना गुजर बसर कर लेंगे, और जब तक हम यहाँ पे खेती नहीं करते हैं तब तक हमको कुछ खाना दो, और हमारे बीच में संधि रहेगी, हम आपको तकलीफ नहीं देंगे। ये उसने प्रस्ताव रखा varens के सामने, जो रोमन एम्परर था। तो रोमन एम्परर ने देखा कि यार डील बुरी तो नहीं है, क्योंकि उसने देखा था कि इन्हीं लोगों ने हेल्प की थी आ, मेरे को गद्दी से हटाने के लिए, तो अगर इन और, और साथ में varens ने इन लोगों का युद्ध कौशल देखा था, उसने देखा था कि बैटल फील्ड पे ये लोग कितने इफेक्टिव हैं, तो उसने सोचा कि ठीक है चलो अगर मैं गॉथ लोगों को इतनी इतने जो सारे गॉथ यहाँ पे आ रहे हैं, अगर इनको मैं अपने एम्पायर में मिला लूँ तो मेरा एम्पायर का जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा हो जाएगा। और वो जानता था कि रोमन लीजन्स जो हैं वो कमज़ोर हो रहे हैं, तो हमको ज़रूरत है एक्स्ट्रा ताकत की और न्यू ब्लड की। तो उसने ओके कर दिया, ठीक है भाई तुम आ जाओ। और उसने बोल दिया कि ठीक है हम तुमको अपने अंपायर में कुछ ज़मीन तुमको दे देंगे। और फिर वो वापस अपना जो ईस्टर्न अंपायर, जो ईस्ट तरफ से जो पर्शियन से लड़ाई चल रही थी वो उसमें बिजी हो गया। अब यहाँ पे जो है सारी प्रॉब्लम यहाँ से शुरू हुई। वो खुद तो बिजी हो गया पर्शियंस के साथ, बट उसने अपने कुछ कमांडर्स को बोला कि ठीक है तुम यहाँ पे अब इन लोगों की देखरेख करो और इन लोगों को जमीन दो, खाना दो, ये सब करो। तो जो romans में जो लोकल कमांडर्स थे, लुपिनिकस और मैक्सिमस, ये दो बंदे जो थे, इन लोगों को इस बात का जिम्मेदारी दी गई कि आप इन लोग, ये जो goths यहाँ पे आए हुए हैं उन लोगों को जमीन दो और खाना दो। परंतु इन कमांडर्स का कुछ अलग ही एजेंडा था। लुपिनिकस और मैक्सिमस ये दोनों रोमन कमांडर से कह रहे थे कि गॉथ लोग ना ये बारबेरियंस होते हैं, इनसे हमको कोई लगाव नहीं है, इन्होंने हमसे लड़ाई की थी, तो उनसे बदला लेने के लिए और उनको तंग करने के लिए, जस्ट एक्सप्लॉइट करने के लिए इन्होंने क्या किया, जो जमीन देने का जो प्रोसेस था, क्यों ऐसा तो है नहीं कि आपने थोड़ी सी जमीन उठा के दे दी, इतने सारे लोग हैं तो आपको काफी जमीन देनी है, तो उस प्रोसेस को उन्होंने जानबूझ के ना स्लो किया। जैसा होता नहीं कि सरकारी अब दफ्तर में जाते हैं तो एक रेपुटेशन बन जाती है कि अरे सरकारी काम करना, करवाने जा रहे हो तो बहुत धीरे धीरे काम होगा, वैसे ही इसने बहुत धीरे धीरे जानबूझ के उस प्रोसेस को बहुत डिले किया और साथ ही साथ खाना भी नहीं दे रहा था, मतलब जो जमीन और खाना देना था, खाना की भी उसने बहुत बहुत कम दे रहे थे। ये सब देख के भाई गॉथ लोग परेशान हो रहे थे। पहले उन्होंने कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं बोला, बट टाइम बीतता गया, उनको लगा कि यार इन लोग का ना हमको समझ में आ रहा है, ये लोग क्या कर रहे हैं पता है, हम लोग को जमीन नहीं दे रहे हैं, खाना नहीं दे रहे हैं, और ये चाहते हैं कि हम लोग भूखे मरते रहें और फिर बेग करें खाने के लिए और अल्टीमेटली हम लोग यहाँ पे गुलाम बन जाए, स्लेव बन जाए इन लोग के। ये बात जो है गॉथ लोगों ने जब रियलाइज की तो उनका जो लीडर है Fritigern, उसके बाद पसंद नहीं है भाई, तो उसने बोला कि हम अब खाना लूटना शुरू करेंगे। तो उन्होंने रोमन जो गैरिजन्स थे वहां से वहां पे उन पर रेड करके उनका खाना चोरी करना शुरू किया। तो ऐसे थोड़ा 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 करके इनमें छोटी छोटी लड़ाइयां शुरू हुई, स्कर्मिशेस शुरू हुए, और फिर करते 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 ये लड़ाइयां बड़ी होने लग गई। और गॉथ लोग पहले तो सिर्फ खाने के लिए रेड करते थे, फिर उन्होंने देखा जब उनको सक्सेस मिल रही है तो उन्होंने आगे और घुसना शुरू किया Roman Empire के अंदर, और अंदर जाते जाते फिर एक्चुअली उनकी एक छोटी सी रोमन आर्मी की टुकड़ी के साथ लड़ाई हुई, और उस लड़ाई में 376 एडी में गॉथ लोगों की विजय हो गई। इन्होंने रोमन आर्मी की एक टुकड़ी को हराया था, जो कि बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि उस जमाने में रोमन आर्मी की एक अलग ही रेपुटेशन थी।
तो जब यहाँ पे रोमन आर्मी हार गई तो varens का भाई दिमाग खराब हुआ। उसने बोला कि यार ये क्या चल रहा है, मैं तो उनकी हेल्प कर रहा था और ये लोग मेरे ही एम्पायर में घुस के मेरे आर्मी को हार रहे हैं। तो वो पूरा उसने अपना वहां से ध्यान हटाया जहां पे वो बिजी था, फुल फोकस यहाँ पे लेने के लिए एक बड़ी सी आर्मी को लेके वो आ गया इन लोग से लड़ाई करने के लिए। एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो दो लाख जो गॉथ यहाँ पे आए हुए थे, ये सारे के सारे वॉरियर नहीं थे, इसमें पूरी गॉथ जनता थी, पूरी ट्राइब्स थी, यानी वॉरियर्स थे, उनके साथ साथ उनकी बीवी, बच्चे, बूढ़े, बीमार लोग, वुंडेड लोग, सब लोग उसमें थे। तो ये सिर्फ आर्मी नहीं थी। तो एक गॉथ लोगों की आर्मी को, इनका ये जो ग्रुप था, इनको हराने के लिए varens ऑगस्टस अपने साथ पचास हजार रोमन सोल्जर्स को लेके इनसे लड़ाई करने के लिए पहुंचा। और ये पहुंचा कहां पे? Adrianople में, जो कि आज की तारीख में बल्गेरिया में है। वहां पे जब ये पहुंचा तो उसने देखा कि भाई यहाँ पे गॉथ लोगों की आर्मी है, इसमें ईस्टर्न goths हैं, वेस्टर्न goths, ये दोनों मिलके यहाँ पे रेडी होकर रखे हैं। अब जब सामने रोमन आर्मी को देखा तो गॉथ लोगों का जो लीडर था Fritigern, उसने बोला, एक बार फिर से उसने प्रस्ताव रखा varens के सामने, जो पहले कहा था कि भाई हम तुमसे लड़ाई नहीं करना चाहते हैं, हम यहाँ पे सिर्फ जमीन चाहिए और आप हमको खाने के लिए दो, तो ये सब होता ही नहीं, हमको लड़ाई नहीं करनी है। और इस प्रस्ताव को रखने के बाद भी varens ने अटैक कर दिया। ये एक बहुत ही सरप्राइजिंग बात है, क्योंकि varens तो खुद चाहता था इन लोगों की हेल्प करना, तो इसने अटैक क्यों किया? तो इसके बारे में हिस्ट्री में बहुत मिली जुली राय है। कुछ लोग ये कहते हैं, कुछ ऐसी स्टोरीज हैं कि जब varens ने अपने दूत को, अपने एम्बेसडर को जब भेजा था यहाँ पे इनसे बात करने के लिए, तो इन्होंने उसके एम्बेसडर पे तीर चला दिए थे। कुछ लोग ये कहते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जब एम्बेसडर बात करने के लिए आ रहा था तो उसने एक्चुअली उस ग्रुप के पास हम, हमला करने की कोशिश की जहां पे उनकी औरतें और बच्चे थे गॉथ लोगों के, तो गॉथ लोग गुस्सा हो गए, इसलिए उन्होंने एम्बेसडर को मार दिया। तो बहुत अलग अलग राय है, बट कुल मिला के बात यह है कि जब एक्चुअली जब varens ने युद्ध की घोषणा की कि हम लड़ाई करेंगे इनके साथ, तो गॉथ लोग भी सरप्राइज हुए और एक्चुअली varens की आर्मी, रोमन आर्मी भी सरप्राइज हुई, क्योंकि रोमन लोग आए तो थे पचास हजार की सेना लेके, बट अभी उनके पास twenty twenty five thousand soldiers और थे जो बैटलफील्ड पे आने वाले थे दो तीन दिनों में। तो ये जो रोमन आर्मी यहाँ पे इकट्ठा हुई थी, उनको लग रहा था कि हमको तुरंत लड़ाई करने की जरूरत नहीं थी, अगर हम दो तीन दिन और रुकते अगर और उनकी बात को टालते रहते, बस किसी तरह बस टाइम पास करते रहते, तो हमारी बीस पच्चीस हजार की और हमको रीइंफोर्समेंट मिल जाता और हमको एक्चुअली हम इनको हरा देते और शायद हमको लड़ाई ना करनी पड़ती, ये खुद ही सरेंडर कर देते। तो जब फिर भी जब उसने वॉर डिक्लेयर कर दिया, अटैक जब शुरू कर दिया उसने, तो भाई इन लोग की फुल पिच्ड बैटल स्टार्ट हो गई। अब varens ने यहाँ पे गलती ये की थी कि उसको लग रहा था कि ये जो मेरे सामने आर्मी है बस उतनी ही है, बट एक्चुअली हुआ ये था कि बहुत सारे कैवलरी, बहुत सारे घुड़सवार जो थे गॉथ लोगों की आर्मी के, वो कहीं दूसरी जगह पे गए हुए थे अपने घोड़ों को चराने के लिए। जब उन लोगों को पता चला कि यहाँ पे लड़ाई शुरू हो चुकी है तो सारे लोग वापस आ गए। और जब यहाँ पे आए तो उनको बताया गया कि भाई ये जो रोमन आर्मी हम पे हमला कर रही है, इन लोगों ने हमारे बीवी बच्चों का एक जो ग्रुप था उनको हमला करने की कोशिश की थी। तो भाई सारे गॉथ लोग जो थे वो एकदम गुस्सा हो गए और उन्होंने चारों तरफ से कैवलरी ने घेर लिया इनकी आर्मी को।
अच्छा, मैंने आपको शुरू में कहा था कि रोमन आर्मी अब इतनी स्ट्रांग रह नहीं गई थी। अगर ये वही रोमन आर्मी होती जो जूलियस सीजर के टाइम पे थी, एक लीजन्स जो स्ट्रांग होते थे, अगर वैसी आर्मी ये होती तो शायद से गॉथ लोगों के जो घुड़सवार थे, कैवलरी थी, उनको हरा देती। बट इस बार जब उन्होंने देखा कि चारों तरफ से वो घेर घेरे जा चुके हैं और इन लोगों का जो फॉर्मेशन है वो टूट रहा है रोमन लोगों का, तो भाई इनकी जो आर्मी, जो इन्फेंट्री था इनका, रोमन लोगों का, वो पूरी तरह कोलैप्स कर गया। और यहाँ पे कहा जाता है कि सारे जितने सोल्जर्स थे वहाँ पे, 40 से पचास हजार सोल्जर्स, उन लोगों को या तो मैक्सिमम लोगों को स्लॉटर कर दिया गया, उनको मार दिया गया, या फिर सब लोगों को बंदी बना के उनको गुलाम बना दिया गया। और इस प्रकार the battle of Adrianople, ऐसा कहा जाता है कि Roman Empire की आखिरी लड़ाई थी, जिसके बाद कभी भी Roman Empire और रोमन मिलिट्री अपनी जो ओरिजिनल ताकत है उसको कभी भी वापस नहीं ले पाई। और ये लड़ाई हुई क्यों? ये लड़ाई इसलिए हुई क्योंकि romans ने, varens ने, जो रोमन लोगों का एम्परर था, उसने एक ऐसे ग्रुप को अपना दुश्मन बना लिया जो उनका दोस्त बन सकता था। अब देखा जाए तो varens की गलती ये थी कि उसने ध्यान नहीं दिया कि जो उसने जमीन का और खाने का वादा किया है वो वादा पूरा हो रहा है कि नहीं। उसने जो दो कमांडर्स को इंचार्ज बनाया, लुपिनिकस और मैक्सिमस, इन दोनों ने झोल किया था और इन दोनों के लालच की वजह से, इन दोनों के शॉर्ट साइटेडनेस की वजह से गॉथ लोग जो एक्चुअली दोस्त हो सकते थे Roman Empire के और Roman Empire को स्ट्रांग बना सकते थे, हंस से बचा सकते थे, वही गॉथ लोगों ने इनसे लड़ाई कर ली। और उसके बाद कुछ सालों के बाद एक्चुअली गॉथ लोगों ने पूरे Roman Empire पे कब्जा कर लिया था और एक गॉथ बंदा रोमन एम्परर बन गया था, मतलब Roman Empire का मेन राजा बन गया था। अगर ये Adrianople की लड़ाई नहीं हुई होती और अगर गॉथ और romans दोस्त हो चुके होते तो आज का जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, जो आपके यूरोप के कंट्रीज हैं, अमेरिका है, इनका जो सभ्यता है ये बहुत पहले से दुनिया में आ चुकी होती। और ऐसा कहते हैं कि Roman Empire में बहुत सारी टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस हुए थे, वो टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस पहले हो चुके होते, शायद से जर्मनी और फ्रांस में लड़ाई नहीं होती और ये जो वर्ल्ड वॉर्स हुए वो वर्ल्ड वॉर नहीं होते, क्योंकि सारे एक जैसे लोग होते, एक सभ्यता के लोग होते। Roman Empire के बारे में, उनकी मिलिट्री के बारे में और अगर battle of adrianople के बारे में आप सोचें अगर, तो सिर्फ एक बात निकल के सामने आएगी, अगर दोस्त बना के काम हो सकता है तो दुश्मन क्यों बनाए।